नमस्कार दोस्तों, क्या हाल चाल है आप सभी साथियों के, कैसे हैं आप सभी लोग? सभी को नमस्कार, सभी को नमस्कार, सभी को राधे राधे। कैसे हैं आप सभी लोग प्यारे साथियों? 2024 और मार्च का महीना और बिहार में एक और बेहतरीन सी भर्ती आ चुकी है, बिहार बिजली विभाग भर्ती। जी हाँ प्यारे साथियों, इस भर्ती का इंतजार आप सभी को कई दिनों से था और ये भर्ती आ चुकी है। तो प्यारे साथियों, ये एक नए साल का तोहफा भी कह सकते हैं कि अभी नया साल स्टार्ट ही हुआ है और बिहार में एक और ज़बरदस्त भर्ती आ चुकी है। तो आइए आज इसके बारे में पूरी जानकारी हम लोग यहाँ पे लेंगे और एक एक पॉइंट के बारे में यहाँ पे चर्चा करेंगे मेरे भाई। तो सेशन में आप लोग एंड तक सेशन को देखिएगा ताकि आपको यहाँ पे ना सारी जानकारी आपको मिल जाए। ठीक है मेरे प्यारे साथियों, आइए सबसे पहले हम लोग बात करें मेरे भाई, बिहार बिजली विभाग में जो पदों की संख्या है वो 2600 प्लस पदों की संख्या, और याद रखिएगा नोटिफिकेशन में पद घट भी सकते हैं और बढ़ बढ़ भी सकते हैं, है ना। पदों का घटना और बढ़ना ये चलता रहता है, लेकिन जो अभी नोटिफिकेशन में आया है वो छब्बीस छब्बीस सौ प्लस आपके यहाँ पे पद है मेरे भाई। और आज हम लोग जानेंगे कि इसकी योग्यता क्या है, Salary क्या है, Syllabus क्या है और साथ ही साथ में आयु यहाँ पर क्या है। तो सारी चीजें हम लोग यहाँ पे इसके बारे में धीरे धीरे करके आराम से इसको जानेंगे। ठीक है, चलिए तो आइए मेरे भाई, सबसे पहले हम लोग बात करें यहाँ पे बिहार बिजली विभाग वैकेंसी 2024 के बारे में। तो याद रखिएगा मेरे भाई, ये जो भर्ती निकली है ये आपकी निकली है BSPHCL Bihar बिजली विभाग भर्ती 2024 और इसका जो मेरे भाई 2610 पोस्ट है यहाँ पे। ठीक है, अगर हम लोग बात करें कि पोस्ट का नाम क्या क्या है, तो पोस्ट के नाम पे सबसे पहले मेरे भाई टैक्सीशियन है आपके सामने, फिर क्लर्क है, फिर यहाँ पे मेरे भाई और भी पोस्ट्स हैं यहाँ पे। ठीक है, याद रखिएगा। ऑफिशियल वेबसाइट इसकी ये मैंने लिखी हुई है यहाँ पे, ये ऑफिशियल वेबसाइट है, आप लोग चाहे तो ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जाके इसको चेक कर सकते हैं। बाद में अगर मैं बात करूं मेरे भाई, कुल पोस्टों की संख्या मेरे भाई 2610 पोस्ट यहां पर है, 2610 पद यहां पर आपके दिए गए हैं। और इसका जो एप्लीकेशन मोड है, यानी कैसे आप इसको अप्लाई करेंगे, तो आप इसको ऑनलाइन अप्लाई यहां पर करेंगे। और याद रखिएगा ये कब से स्टार्ट होगा, तो यहां पे जो स्टार्ट डेट है मेरे भाई याद रखिएगा वो 1/4/2024 से है। जो इसकी स्टार्ट डेट है वो 1/4/2024 से इसकी डेट स्टार्ट है। और साथ ही साथ में अगर मैं बात करूं मेरे भाई, याद रखिएगा साथ ही साथ में जो इसकी लास्ट डेट है यानी जो अंतिम तिथि है वो 30/4/2024 है। क्या है इसकी जो अंतिम तिथि है 30/4/24, यानी इसकी जो फॉर्म भरने स्टार्ट होंगे मेरे भाई याद रखिएगा, यानी जिसका ऑनलाइन फॉर्म भरना जो स्टार्ट होगा वो मेरे भाई 1 अप्रैल से स्टार्ट होगा, 1 अप्रैल से स्टार्ट होगा। और जो इसकी एंड डेट है यानी मतलब कब इसके फॉर्म भरना बंद हो जाएंगे, तो आपके 30 अप्रैल को फॉर्म भरना बंद हो जाएंगे। तो लास्ट डेट का इंतजार मत कीजिएगा, अंतिम डेट का बिल्कुल इंतजार नहीं करना, अभी तो 1 अप्रैल आया भी नहीं है और उससे पहले ही नोटिफिकेशन यहां पे जारी कर दिया गया है। तो आप सभी लोग कृपया करके ध्यानपूर्वक तरीके से इस फॉर्म को भरिएगा, ठीक है। चलिए अब यहां पे हम लोग चर्चा कर लेते हैं किस बारे में कि सर इसमें क्या क्या है, आगे क्या क्या यहां पे होना है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि मेरे भाई जो अप्लाई स्टार्ट डेट आपकी कितनी है, 1/4/2024 है, और अप्लाई लास्ट डेट इसकी कितनी है, 30/4/2024 है। मतलब यहां पे आपकी जो अप्लाई डेट है वो 1 है और यहां पे आपकी 30 अप्रैल तक इस फॉर्म को भरे जाएंगे। क्लियर है मेरे भाई? बहुत बढ़िया। आइए यहां पे अगली में देखिए मेरे भाई एज ग्रुप की अगर हम लोग बात करें यहां पे कि इसकी एज ग्रुप यहां पे क्या होगी, तो एज ग्रुप की अगर हम लोग चर्चा करेंगे तो कह रहा है कि मिनिमम एज है 18 वर्ष, यानी अगर आप 18 साल के हैं और आपने टेक्नीशियन ग्रेड सेकंड या जूनियर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर का आप भर सकते हैं तो 18 साल की उम्र यहां पे मांगी गई है। और मिनिमम जो एज है मेरे भाई वो है 21 साल फॉर अदर पोस्ट के लिए है, और मैक्सिमम जो एज है वो 37 साल है। कितनी है मेरे भाई? 37 साल है। और आयु में अगर छूट की बात करें तो कह रहा है age relaxation extra as per Bihar state power holding company limited BSPHCL various post 2024 recruitment rules, यानी इसके अनुसार जो भी बिहार सरकार में आयु सीमा पे छूट का प्रावधान है वो यहां पे आपको दिया जाएगा। क्लियर है भाई? चलिए आगे देखते हैं। <clears throat> अब देखो वैकेंसी, मेरे भाई यहां पे वैकेंसी की अगर मैं बात करूं तो मेरे भाई याद रखिएगा असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के जो पद है मेरे भाई वो 40 है, याद रखिएगा। जूनियर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के जो पद है वो भी 40 है। यहां पे जो आपका क्लर्क है मेरे भाई क्रॉसपोंडेंस क्लर्क के जो पद है वो 150 पद है। साथ ही में स्टोर असिस्टेंट के जो पद है मेरे भाई वो 80 पद है। जूनियर अकाउंट्स क्लर्क के यहां पे जो पद है वो 300 पद है, और टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के जो यहां पे पद है वो 2000 पद यहां पर है। यानी कुल अगर पदों की संख्या की बात करें तो 2610 पद यहां पे हो जाएंगे कुल पद। अगर कुल पदों की बात करें यहां पे तो कितने हो जाएंगे, 2610 पद यहां पे टोटल आपके सामने हो जाएंगे। 2610 पद यहां पे आपके सामने टोटल मेरे भाई यहां पर हो जाएंगे। ये सारी पदों की संख्या मैंने आपको बता दी। अब देखिए यहां पे मेरे भाई क्या क्या Qualification, क्या क्या डिग्री यहां पे होनी चाहिए, इसके बारे में आपको Qualification के बारे में बता देता हूं। अगर आप जीटीओ का फॉर्म भर रहे हैं तो आपके लिए full time 4 years engineering degree, BE, BTech, BSc engineering in electrical या electrical and electronics from a recognised university institute approved by AICTE, इससे अप्रूव्ड होना चाहिए। यानी आपको इन किसी भी, अगर आपकी कोई भी डिग्री तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। बाद में जूनियर जूनियर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए क्या है कि full time 3 year diploma in electrical from recognised institute college या रिकॉग्नाइज बाय स्टेट गवर्नमेंट। आपको मेरे भाई यहां से क्या करना पड़ेगा, 3 ईयर का आपका जो डिप्लोमा है अगर आपने वो किया है तो आप इसका भी फॉर्म भर सकते हैं।
ठीक है मेरे भाई। चलिए अब इसमें मेरे भाई क्लर्क यहां पे कह रहा है कॉरेस्पॉन्डेंस क्लर्क, तो क्लर्क में graduate any discipline from any recognised university, यानी अगर मैं बात करूं यहां पे तो अगर आपको क्लर्क का फॉर्म भरना है तो आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, चाहे आपने बीए किया हो, बीएससी किया हो, कुछ भी किया हो, लेकिन ग्रेजुएशन की डिग्री आपके पास यहां पर होनी चाहिए मेरे भाई। क्लियर है, इसको आप लोग अच्छी तरीके से याद रखिएगा, ठीक है। स्टोर असिस्टेंट याद रखिएगा, यहां पे कह रहा है कि ग्रेजुएट एनी डिग्री यहां पे आपके सामने होनी चाहिए स्टोर असिस्टेंट के लिए। मतलब ये जो दो पद है मेरे भाई आपके सामने, कौन कौन सा, एक तो मेरे भाई क्रॉसपोंडेंस क्लर्क का और स्टोर असिस्टेंट का, यहां पे ग्रेजुएशन डिग्री आपके पास मांगी गई है यहां पे, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद हम लोग करेंगे जूनियर अकाउंट्स क्लर्क के लिए, तो इसके लिए मेरे भाई कह रहा है grade in commerce from any recognised university, यहां पे आपको ग्रेजुएट होना चाहिए, कॉमर्स से होना चाहिए, यानी जिन लोगों ने बीकॉम किया है वो यहां से अगर हो जाएंगे तो उनका काम बन जाएगा, वो फॉर्म डाल सकते हैं। इसके बाद टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड, यहां पे अगर मैं बात करूं एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहां पे मेरे भाई, तो याद रखिएगा टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए क्या है कि must have passed matricular for its equivalent from recognised university, तो आपको मेरे भाई याद रखिएगा ट्वेल्थ पास यहां पे होना चाहिए। साथ ही में यहां पे कह रहा है कि दो साल का आईटीआई सर्टिफिकेट भी आपको इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का होना चाहिए, यानी अगर आप टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड का फॉर्म डालते हैं तो आपको ट्वेल्थ तो पास होना ही चाहिए, साथ ही साथ में आपको दो साल का मेरे भाई याद रखिएगा दो साल का आईटीआई सर्टिफिकेट भी आपका यहां पे होना चाहिए, यानी टेंथ और सर्टिफिकेट भी यहां पे आपके सामने होना चाहिए, ठीक है, याद रखिएगा। एज की बात अगर हम लोग करें मेरे भाई तो 18 साल और 21 साल, ये तो मैंने आपको बता ही दिया था एज के बारे में आराम से। अब यहां पे बात करेंगे फीस कितनी लगेगी, तो फीस की अगर हम बात करें तो याद रखिएगा मेरे भाई जनरल, ईबीसी और बीसी, इनकी जो फीस है मेरे भाई वो है पंद्रह सौ रुपए। एससी एसटी पीडब्ल्यू की फीस है मेरे भाई तीन सौ पचहत्तर रुपए, और यहां पे दिव्यांग जो है उनकी फीस है तीन सौ पचहत्तर रुपए, और फीमेल की फीस है तीन सौ पचहत्तर रुपए। और ये पेमेंट मोड जो है आपका वो कौन सा है मेरे भाई, वो ऑनलाइन मोड है, यानी ऑनलाइन ही फॉर्म भरना पड़ेगा और ऑनलाइन ही आपको यहां पे करना पड़ेगा, ठीक है, याद रखिएगा। मेरे भाई Salary की बात करें यहाँ पे तो जो जीटीए हो उनकी Salary मेरे भाई छत्तीस हजार आठ सौ के लगभग होगी, और जूनियर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है उनकी Salary पच्चीस हजार नौ सौ के बीच में होगी, clerk नौ हजार दो सौ, स्टोर असिस्टेंट नौ हजार दो सौ, जूनियर अकाउंट क्लर्क नौ हजार दो सौ और टेक्नीशियन ग्रेड की नौ हजार दो सौ। ये मेरे भाई क्या है, ये आपकी Salary बैकग्राउंड है, ठीक है, याद रखिएगा ये आपकी Salary का है मेरे भाई, ठीक है, याद रखिएगा। तो एक बहुत अच्छी वैकेंसी है, इसको हाथ से मत जाने दो मेरे भाई। आप जिसमें भी एलिजिबल हो रहे हैं, मैं कह रहा हूं अगर एक पद है तो एक पद के लिए भी युद्ध होना चाहिए, एक पद के लिए भी लड़ाई होनी चाहिए, है ना मेरे भाई, याद रखिएगा। तो मेरे प्यारे साथियों याद रखिएगा, अब आपके सामने एक बात आ रही होगी, सर आपने Syllabus डिस्कस नहीं किया है, तो मेरे भाई Syllabus को भी मैं बहुत ही अच्छे तरीके से डिस्कस करूंगा। सबसे पहले मैंने आपको Qualification, आपकी आयु, एज और साथ ही साथ में Salary क्या क्या है, किसमें कितनी वैकेंसी है, ये सारी चीजें मैंने यहां पे डिस्कस कर दी है। अब मैं Syllabus, जिस दिन आपको Syllabus क्या, मैं आपको कल ही Syllabus बता दूंगा, एक अलग से पूरा एकदम कंबाइंड Syllabus का करूंगा ताकि आपको Syllabus पूरी अच्छी तरीके से पता चल जाए, ठीक है। तो Syllabus के बाद आपकी क्लासेस कब से स्टार्ट होंगी इसके बारे में भी मैं आपको जानकारी बता दूंगा। क्लियर है मेरे भाई? चलिए, तो इस क्लास की पीडीएफ पाने के लिए आप लोग इस टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, यहां पे सारी जानकारियां मिल जाती हैं। जो भी वैकेंसी आती है आपको उस वैकेंसी के बारे में यहां पे पूरा अपडेट यहां पे कर दिया जाता है, ठीक है मेरे भाई। चलिए तो प्यारे साथियों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much, bye bye.